हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आशीष मोटो में। आज हम बात करने वाले हैं भाई Nissan Magnite के बारे में। अपने segment की सब कॉम्पैक्ट एसयूवी है, सीधे कंपटीशन देती है रेनो की काइगर को। स्टार्टिंग प्राइस की बात की जाए तो छह लाख रुपए एक्स शोरूम से इसका बेस वेरिएंट स्टार्ट होता है और टॉप चला जाता है ग्यारह लाख सत्ताईस हजार एक्स शोरूम तक। अभी आपके सामने magnite का Geza Edition खड़ा हुआ है। इसमें कुछ एडिशनल चीज़ें यहाँ पे ऑफर करती है कंपनी, जैसे कि JBL का साउंड सिस्टम, नाइन इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम। बाकी वेरिएंट की बात की जाए तो भाई एक्सएल और एक्सवी के बीच का वेरिएंट है, because यहाँ पे आपको एक्सएल से कुछ ज़्यादा और एक्सवी से कुछ आपको कम फीचर्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो आज इसी Geza Edition के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं इसके कलर चॉइसेस से। तो इसके अंदर आपको मिलता है brown, silver, white, black, red, blue, बहुत सारी कलर चॉइसेस हैं। आप इसको डुअल टोन कलर में भी ले सकते हैं। इस Geza Edition के अलावा magnite के अंदर क्यूरो और रेड एडिशन भी आता है। बात की जाए ट्रांसमिशन की तो मैनुअल, ऑटोमेटिक, सीवीटी, तीन ट्रांसमिशन में आप इसको ले सकते हैं। अभी आपके सामने सीवीटी ट्रांसमिशन खड़ा हुआ है। दो साल और पचास हज़ार किलोमीटर की वारंटी मिलती है, आप इसको एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। इंजन की बात की जाए भाई तो यहाँ पे आपको magnite के अंदर दो इंजन चॉइसेस देखने को मिलती हैं, वन लीटर का नेचुरल पेट्रोल और वन लीटर का टर्बो पेट्रोल। अभी आप देख रहे हैं one litre turbo petrol engine को अट्ठानवे बीएचपी की पावर और एक सौ साठ न्यूटन मीटर का टॉर्क निकालता है। उन्नीस से बीस तक का माइलेज आप निकाल सकते हैं, आपके चलाने पे डिपेंड करेगा। की की बात की जाए तो भाई देख लो Geza Edition के अंदर आपको स्मार्ट की मिल रही है, लॉक अनलॉक के बटन है, निसान की ब्रांडिंग है। तो ये एक्सवी वेरिएंट से आपको स्मार्ट की मिलती है, लेकिन यहाँ पे आपको Geza Edition के अंदर दी जा रही है। आप चलिए बात करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर से, फिर हम चलेंगे इसके इंटीरियर के अंदर। तो भाई फ्रंट से लुक्स देख लो, काफ़ी शानदार से आपको मिलते हैं। क्रोम ग्रिल है, सेंटर में आपको मिलती है निसान की ब्रांडिंग, निसान का लोगो। अंदर आपको ग्रिल के अंदर हनीकॉम्ब डिजाइन देखने को मिल जाएगा। सराउंडिंग आपको यहाँ पे क्रोम दिया जा रहा है, जो कि बेस लेके टॉप तक आपको यही ग्रिल ऑफर की जाती है। हेडलैम्प्स की बात की जाए तो हेलोजन हेडलैम्प्स हैं, बगल में आपको मिलती है टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट। बाकी भाई एलईडी डीआरएल आपको नहीं मिल रहा है इस वेरिएंट के अंदर। यहाँ पे नीचे आपको क्रोम मिल जाएगा, यहाँ पे फॉग लैम्प्स भी नहीं दे रही कंपनी। यहाँ नीचे सिल्वर फिनिश में स्किड प्लेट है। भाई गाड़ी का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो है दो सौ पाँच मिलीमीटर्स का, मतलब अच्छा खासा मिलता है। बोनट पे देखेंगे तो काफ़ी कर्ट्स एंड क्रीजेस हैं। ऊपर आपको डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप देखने को मिल जाता है। अगर भाई रूफ की बात की जाए तो सबसे बेस वेरिएंट से आपको रूफ रेल्स ऑफर की जाती हैं, लेकिन इस वेरिएंट में आपको शार्क फिन एंटीना भी दिया जा रहा है। बाकी अब आ जाते हैं इसके साइड प्रोफाइल की तरफ। तो साइड से देख लीजिए, ऐसे कुछ आपको यहाँ पे लुक्स नजर आने वाले हैं। यहाँ पे आपको सोलह इंच के व्हील्स मिलते हैं व्हील कवर्स के साथ में। उनतालीस सौ चौरानवे एम एम लेंथ है, सत्रह सौ अट्ठावन एम एम इसकी विड्थ है और पंद्रह सौ बहत्तर एम एम आपको हाइट देखने को मिलेगी। यहाँ पे आपको स्टील व्हील मिले हैं सोलह इंच के। यहाँ पे निसान की ब्रांडिंग भी आपको सेंटर में मिल जाती है व्हील कवर्स के ऊपर। सस्पेंशन का ट्रेवल भी आप देख सकते हैं, आपको ठीक ठाक यहाँ पे दिया जा रहा है। सीएट के टायर्स हैं। अगर टायर सेक्शन की बात की जाए तो one ninety five sixty R sixteen का देखने को मिल जाएगा। ऊपर काफ़ी चौड़ी सी यहाँ पे क्लैडिंग मिलती है।
बाकी फेंडर पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलती है Nissan Magnite की बैजिंग। आउटसाइड मिरर्स की बात की जाए तो भाई आपको बॉडी कलर्ड मिल रहे हैं, इलेक्ट्रिक पे आप इनको फोल्ड भी कर सकते हो, एडजस्ट भी कर सकते हो। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट आपको यहीं पे देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे आपको इलेक्ट्रिक ओआरवीएम मिल रहे हैं, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। डोर हैंडल्स आपको मिलते हैं क्रोम फिनिश में, दोनों साइड आपको रिक्वेस्ट सेंसर देखने को मिल जाएगा, बोथ साइड। एंड अगर इसका फ्रंट डैशबोर्ड दिखाऊं तो भाई ये देख लो, Geza Edition के अंदर आपको 9 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है। इसको भी आगे प्रॉपर हम कवर करने वाले हैं। डुअल टोन कलर में डैशबोर्ड देखने में काफ़ी शानदार लग रहा है। रियर में ड्रम और फ्रंट व्हील्स में आपको मिलती है डिस्क ब्रेक। बाकी पीछे भी आप पूरे में क्लैडिंग वगैरह देख पा रहे होंगे। अब हम चलते हैं इसके रियर प्रोफाइल की तरफ। तो भाई रियर से देख लो, काफ़ी शानदार से लुक्स नज़र आने वाले हैं इस Nissan Magnite के। यहाँ पे आपको हेलोजन में टेल लैंप्स ऑफर किए जाते हैं। एक एक चीज़ के बारे में बात करते हैं क्या कुछ आपको मिलता है इसके टेलगेट पे। तो ऊपर शार्क फिन एंटीना हो गया, रूफ रेल्स हो गई, ये इसका spoiler, high mount stop lamp, यहाँ पे आपको डिफॉगर, वाइपर की प्लेसमेंट, यहाँ पे हेलोजन में आपको टेल लैंप्स ऑफर किए जा रहे हैं, टर्न इंडिकेटर, रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट आपको यहीं पे देखने को मिलती है। बाकी डिज़ाइन का काफ़ी अच्छा सा लग रहा है। यहाँ पे सेंटर में निसान की ब्रांडिंग है, यहाँ पे मैग्नाइट की बैजिंग आपको देखने को मिल जाएगी, यहाँ पे सीवीटी इसके ट्रांसमिशन की बैजिंग। एंड नीचे देखेंगे तो चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स हैं, चार पॉइंट्स आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ पे आपको मिलती है रिफ्लेक्टर की प्लेसमेंट। बाकी Geza Edition में देखेंगे तो यहाँ पे कैमरा भी आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी लेफ्ट साइड देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलती है टर्बो की बैजिंग। बाकी रियर में भी देखेंगे आपको मिल जाती है सिल्वर फिनिश में स्किड प्लेट। अब चलिए गाड़ी का बूट ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं इसका बूट स्पेस। तो यहाँ पे मिलता है मैग्नेटिक बटन। अगर स्पेस की बात की जाए तो भाई यहाँ पे आपको मिलेगा 336 लीटर का बूट स्पेस। अगर इन सीट को फोल्ड कर दोगे ना तो 690 लीटर का बन जाएगा ये। नीचे की बात की जाए तो यहाँ पे आपको मिलता है स्पेयर व्हील, टूल किट वगैरह सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। बाकी पार्सल ट्रे नहीं आती इस वेरिएंट में, लेकिन आप बाद में इसमें लगवा सकते हैं। सिक्सटी फोर्टी सीट्स हैं, यहाँ पे आपको स्पेस दिया जा रहा है पार्सल ट्रे लगवाने के लिए, और इनके लीवर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे सीट को फोल्ड करने के लिए। ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड हो गया जिसको भी आगे हम प्रॉपर कवर करने वाले हैं। अब चलिए इसके बूट को कर देते हैं बंद और चलते हैं इसके रियर सीट्स की तरफ। रियर सीटिंग कंफर्ट देखते हैं। बाकी इधर देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिया गया है फ्यूल फिलर कैप, यहाँ से डलवाएंगे पेट्रोल। 40 लीटर की मिलती है टैंक कैपेसिटी। आप खोलते हैं इसका रियर डोर। डोर ट्रिम की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको मिलेगा पूरा डुअल टोन कलर में। ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे डोर ओपनर है, लॉक अनलॉक का लीवर है, पाउंडर के कंट्रोल्स, यहाँ पे सिल्वर फिनिश, फैब्रिक फिनिश। नीचे देखेंगे तो स्पीकर की प्लेसमेंट और यहाँ पे आपको मिलती है JBL की बैजिंग। यहाँ पे बॉटल होल्डर, कुछ स्पेस। रियर कैबिन की बात की जाए तो इतना कुछ आपको मिलता है स्पेस, दो दो हेडरेस्ट हैं जिनको आप एडजस्ट कर पाओगे। फैब्रिक की सीट्स रहती हैं, आप इसमें बाद में सीट कवर लगवा सकते हैं। अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के पूरा स्पेस वगैरह देखते हैं। तो आगे वाली सीट मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर ली है। मेरी हाइट पाँच फुट आठ इंच है और नी रूम आप देख लो पहले, इतना कुछ आपको यहाँ पे मिलने वाला है। लेग रूम भी काफ़ी अच्छा सा है, अंडर थाई सपोर्ट वो भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलता है। स्पेस की कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं रहने वाली है। सेंटर में कोई एसी वेंट्स नहीं मिलेंगे, अच्छा खासा स्पेस जरूर आपको देखने को मिल जाता है। ये अंदर का पूरा इंटीरियर, यहाँ पे ग्रैब हैंडल, कोट हुक, दो दो हेडरेस्ट जिनको आप एडजस्ट कर पाओगे।
बाकी रूफ में देखेंगे तो यहाँ पे रूफ लाइट मिलती है, हेलोजन में रहने वाली है। ये रहा इसका फ्रंट डैशबोर्ड। स्टीयरिंग पे आपको सारे कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगे और इसके अंदर भाई ऑटोमेटिक एसी आता है और ये इसका cvt ट्रांसमिशन है, आप इसको मैनुअल में भी ले सकते हैं। आप चलते हैं इसके फ्रंट कैबिन में।
कि आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ। तो ऐसे कुछ आपको स्मार्ट की मिलती है जिसके अंदर आपको दो बटन मिलेंगे लॉक अनलॉक के। यहाँ पे निसान की ब्रांडिंग है। यहाँ पे आपको मिलता है रिक्वेस्ट सेंसर, चाबी को आराम से आप जेब में रखिए, यहीं से गाड़ी को लॉक अनलॉक कर सकते हैं। क्रोम डोर हैंडल्स हैं। अगर बात की जाए इसके डोर ट्रिम की तो ऐसा कुछ आपको मिलता है पूरा डुअल टोन कलर में। यहाँ पे देखेंगे लॉक अनलॉक का लीवर है, यहाँ पे डोर ओपनर है सिल्वर फिनिश में। पावर विंडो के कंट्रोल्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। यहाँ से आप अपने मिरर्स को एडजस्ट एंड फोल्ड भी कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे सिल्वर फिनिश है, फैब्रिक फिनिश है। नीचे आपको मिलती है स्पीकर की प्लेसमेंट एंड यहाँ पे आपको JBL के स्पीकर्स दिए जा रहे हैं Geza Edition के अंदर। बाकी ये देख लो अच्छा खासा स्पेस एंड ये रहा इसका फ्रंट कैबिन स्पेस देख लो और आगे वाले जो हेडरेस्ट हैं उनको भी आप एडजस्ट कर पाओगे। और ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड है डुअल टोन कलर में। बाकी अगर सीट दिखाऊं तो यहाँ पे देख लो ऐसे कुछ आपको फैब्रिक की सीट्स मिलती हैं। हाइट एडजस्टमेंट नहीं है, रेकलाइन आप यहाँ से जरूर कर सकते हैं। बाकी नीचे की बात की जाए तो यहाँ पे फ्यूल कैप ओपनर है, यहाँ पे आपको cvt के पैडल्स एंड यहाँ पे ट्रैक्शन का बटन, हेडलाइट लेवलर, ये रहे इसके एसी के वेंट्स। आप चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के हम सारी चीज़ें कवर करते हैं।
तो भाई गाड़ी के अंदर आ चुके हैं, ये रहा इसकी की, इसको हम रख देते हैं यहाँ पर साइड में। और यहाँ पे आपको मिलता है engine start and stop button. जैसे आप इसको प्रेस करेंगे ना भाई, यहाँ पे देख लो फुली डिजिटल क्लस्टर यहाँ पे दिया जा रहा है। एक तरफ आरपी मीटर है, इधर आपको इंजन टेम्परेचर, फ्यूल गेज, ये दोनों चीज़ें देखने को मिल जाती है। बीच में आपको मिलती है एमआईडी, जिसके अंदर आपको दिया जा रहा है स्पीडोमीटर। बाकी सारी जो इन्फॉर्मेशन है आप इस लीवर के थ्रू यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ से आप trip A, trip B, mileage, range, ये सारी चीज़ें देख पाएंगे। बाकी अभी ये लगी हुई पार्किंग में बिकॉज ये इसका cvt ट्रांसमिशन है। ये तो गई भाई क्लस्टर की बात। स्टीयरिंग की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे देखेंगे तो मल्टीमीडिया सोर्स सारे बटन आपको देखने को मिल जाएंगे। इधर देखेंगे तो यहाँ पे आपको कॉल के बटन देखने को मिलते हैं। क्रूज कंट्रोल नहीं आता इस वेरिएंट के अंदर। निसान की ब्रांडिंग हो गई, यहाँ पे वाइपर के कंट्रोल्स हैं, इधर आपको मिलते हैं हेडलैम्प के सारे कंट्रोल्स। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाता है लीवर, जिसके थ्रू आप अपने स्टीयरिंग को टिल्ट ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी अब आ जाते हैं हम गाड़ी के सेंटर कंसोल की तरफ। तो यहाँ ऊपर हो गए एसी के वेंट्स और भाई ये देख लो Geza Edition में आपको यहाँ पे टच इंफोटेनमेंट सिस्टम और JBL के स्पीकर जो है कंपनी लगा के देती है। वैसे एक्सेल के अंदर क्या आता है, टूरिन का ऑडियो सिस्टम। तो भाई ये एंड्रॉयड प्लेयर है, इसके अंदर आपको यहाँ पे एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले, ये सारी चीज़ें देखने को नहीं मिलेंगी। आप इसमें ब्लूटूथ वगैरह आराम से चला सकते हैं। बाकी क्रोम वगैरह यूज़ करना चाहें वो भी यूज़ कर सकते हैं। और देखते हैं क्या क्या है भाई, यहाँ पे आप यूट्यूब भी चला सकते हो। कहाँ चला गया, कहाँ चला गया,
आ, ये देख लो, यहाँ पे आप यूट्यूब वगैरह चला सकते हो। तो आफ्टर मार्केट जैसा आप टच इंफोटेनमेंट सिस्टम लगवाते हो ना, वैसे ही कुछ यहाँ कंपनी ये लगा के दे रही है। बाकी ये हो गया हैजार्ड लाइट का स्विच, यहाँ पे लॉक अनलॉक का बटन, डिफॉगर का बटन, और ये देखोगे भाई यहाँ पे आपको दिया जा रहा है ऑटोमेटिक एसी। तो भाई सेकंड बेस वेरिएंट से ही आपको ऑटोमेटिक एसी देखने को मिलता है। और यहाँ पे अच्छा खासा स्पेस है कि आपको मैं दिखाई चुका हूँ। यहाँ पे स्टार्ट एंड स्टॉप का बटन देखने को मिल जाता है। बारह वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट है, यहाँ पे अच्छा खासा स्पेस है, आप फ़ोन वगैरह आराम से यहाँ पे रख पाएंगे। ये हो गया इसका cvt ट्रांसमिशन। आप Nissan Magnite के अंदर मैनुअल, ऑटोमेटिक, cvt सारे ट्रांसमिशन ले सकते हैं अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग। बाकी यहाँ पे हो गया मैनुअल हैंड ब्रेक, दो कप होल्डर, यहाँ पे देखेंगे अच्छा खासा स्पेस। अब बात करते हैं भाई ग्लव बॉक्स की। तो ग्लव बॉक्स में भी देख लो आपको काफ़ी बढ़िया सा स्पेस यहाँ पे दिया जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है स्पेस की, आराम से आप कुछ भी यहाँ पे रख सकते हैं। एयरबैग्स की बात की जाए तो भाई इसके अंदर दो ही एयरबैग्स आते हैं फ्रंट में। बाकी ऊपर मैनुअल डे नाइट IRVM है। इधर सनवाइजर में देखेंगे आपको कोई मिरर नहीं मिलने वाला है। अगर को ड्राइवर सेट की बात की जाए तो भाई यहाँ पे जरूर दिया जा रहा है। बाकी यहाँ पे लाइट के कंट्रोल्स हैं, यहाँ पे माइक की प्लेसमेंट है, यहाँ पे टेम्परेचर सेंसर आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी विजिबिलिटी आप देखेंगे तो काफ़ी बढ़िया मिलती है। अभी मेरे आंखों के सामने कैमरा है, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा सा विजिबल यहाँ पे रहने वाला है, आपको कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं होगी। ये तो हो गई पूरे इंटीरियर की बात। अब चलिए गाड़ी को ऑफ करते हैं, बात करते हैं हम इसकी सेफ्टी फीचर्स और प्राइसिंग की।
तो इसके अंदर आपको ABS with EBD, centre locking, power door locks, child safety locks, engine immobiliser, crash sensor, speed sensing, auto door lock, impact sensing, auto door unlock और यहाँ पे आपको दिए जाते हैं दो एयरबैग्स। प्राइसिंग की बात की जाए तो भाई Geza Edition है cvt ट्रांसमिशन के साथ में नौ लाख चौरासी हज़ार एक शोरूम और लगभग लगभग ग्यारह लाख दस हज़ार रुपये की ऑन रोड ये लखनऊ पड़ने वाली है। तो अगर आपका बजट है ग्यारह लाख तक, आपको Nissan Magnite के अंदर थोड़ा सा साउंड आउटपुट काफ़ी अच्छा सा चाहिए तो आप जा सकते हैं इस Magnite के Geza Edition की तरफ। तो ये थी Nissan Magnite, कैसी लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा and special thanks to dream Nissan Alambagh Lucknow. अगर आप निसान की कोई भी कार प्लान कर रहे हैं तो आप शोरूम विजिट कर सकते हैं, सारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगी। तो ये थी Nissan Magnite, कैसी लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।